दुनिया के टॉप टेन अमीरों में शामिल रहे भारती उद्योग पती गौतम अडानी के विशाल समराज्य को हिलाने के बाद अब अमेरिकी रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग का निशाना बने हैं ट्विटर के को फाउंडर जैक डॉर्सी शौक्ट सेलफ फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च ने जैक डॉर्सी की कमपनी ब्लॉक इंग पर अपनी रिपोर्ट पब्लिश कर दी है और इस रिपोर्ट में जैक डॉर्सी की कमपनी पर कई गंभीर आरोब भी लगाए गये हैं नमस्कार मेमिद दिवान और आज बात हिंडनबर्ग की उस रिपोर्ट की जिसने ट्विटर के पूर्व सीईयो जैक डॉर्सी की संपत्ती पर बड़ा असर डाला है और रिपोर्ट आने के बाद जैक डॉर्सी 52.6 करोट डॉलर्स गवा चुके हैं चलिए जानते हैं वो कौन से पाथ सबसे बड़े आरोप है जो हिंडनबर्ग ने जैक डॉर्सी की कमपनी ब्लॉक इंक पर लगाए हैं हिंडनबर्ग रिसर्च फर्म ने कहा है कि उसने जैक डॉर्सी की पेमेंट कमपनी ब्लॉक इंक के शेरों को शॉर्ट किया है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में पहला आरोप ये है कि ब्लॉक इंक अपने ग्रह को और सरकारों के खिलाफ फ्रॉट कर रही है शौर्ट सेलर फर्म हिंडनबर्ग ने डॉर्सी की कमपनी पर गलत आकड़े जारी कर निवेशकों को गुमरा करने का आरोप लगाया है और इसमें कहा गया है कि ब्लॉक इंक के आदे से ज़ादा अकाउंट फेक है जो फ्रॉट करने में शामिल है इतना ही नहीं हिंडनबर्ग का आरोप है कि कमपनी ने यूजर्स की संक्या को बढ़ा चड़ा कर पेश किया है हिंडनबर्ग ने अपनी रिसर्च रिपोर्ट में तीसरा बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि जैक डॉर्सी के नित्यत्र वाली ब्लॉक इंक कमपनी बैंकिंग की पहुँच से दूर रहने वाले लोगों को निशाना बनाती है और उनकी मदद के नाम पर शोशन कर रही है रिपोर्ट के मताबिक कमपनी अपने ग्रहा को के साथ धुका करने के साथ ही जिन शेत्रों में मौझूद है वहाँ की सरकारों के साथ भी फ्रॉट कर रही है इस रिपोर्ट के मुताबिक कैश एप के जरिये अपरादियों को फाइदा मिल रहा है और इसमें ये आरोब भी लगाया गया है कि कोई भी फरजी वाड़ा उजागर होने की स्थिती में उसके खिलाफ कारवाई के मामले में ब्लॉक ने बेहत गैर जिम्मेदराना रविया अपनाया है हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में पांचवा गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि जैक डॉर्सी ने इस तरह हेर फेर करते हुए पांच अरब डॉलर का समराज्ये खड़ा कर लिया है और फरजी आकडों की मदद से कोरोना महामारी के दोरान ब्लॉक का शेयर सिर्फ 18 महीने में 639 फीसदी उपर बढ़ गए थे चलिए जानते हैं कौन है जैक डॉर्सी माइको ब्लॉगिंग प्लैटफॉर्म के फाउंडर रहे जैक डॉर्सी ने ट्विटर की कमान छोडने के बाद ट्विटर को टकर देने के लिए नए प्लैटफॉर्म ब्लू स्काई को लांच किया था जैक डॉर्सी 2015 से 2021 तक ट्विटर के फाउंडर रहे थे और 2006 में जैक डॉर्सी ने इवन विलियम्स के साथ हाथ मिला कर माइको ब्लॉगिंग प्लैटफॉर्म ट्विटर को तयार करने के बाद इसे यूजर्स के लिए लांच कर दिया था बात करें हिंडनबर्ग की तो हिंडनबर्ग को नेथन एंडरसन के नेतितर वाली शौर्ट सेलर फर्म हिंडनबर्ग ने साल 2017 के बाद से अब तक ब्लॉक इंक से पहले 17 कंपनियों में गड़बडी को लेकर अपनी रिपोर्ट जारी की है जैक डॉर्सी की कंपनी इसकी 18 वी शिकार बनी है हिंडनबर्ग ने इससे पहले अडानी ग्रूप को लेकर अपनी रिपोर्ट बीते 24 जनवरी को पब्लिश की थी और इसके बाद गौतम अडानी की कंपनियों में जो सुनामी आई उससे अडानी ग्रूप का मार्केट कैप कुछ महीने भर में ही 100 अरब डॉलर के नीचे आ गया और अडानी की नेट वर्ट का 60 फीसदी हिस्सा साफ हो गया आज के एक्स्प्लेनर में इतना ही ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए देखते रहे है आई एनस टीवी